आपको याद होगा कोरोना महामारी ने किस तरह पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया था। इस महामारी की वजह से दुनिया में कई लाख लोगों की मौत हुई थी। लोगों का घर से निकलना भी मुहाल हो गया था। इसके बाद दुनिया भर के वैज्ञानिकों ने वैक्सीन का आविष्कार किया और इस वैक्सीन की वजह से कोरोना महामारी को रोकने में एक बहुत बड़ा कदम साबित हुआ। लेकिन ये वैक्सीन कितना कारगर साबित हुआ, ये मैं आज आपको बताने वाला हूँ। ब्रिटेन की फार्मा कंपनी एस्ट्राजेनेका के खुलासे से दुनिया का वो हर एक इंसान डर गया है जिसने कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीन लगवाई है। कंपनी ने कोर्ट में माना है कि उनकी वैक्सीन के खतरनाक साइड इफेक्ट हो सकते हैं। हालांकि कंपनी का ये भी कहना है कि ऐसा बहुत रेयर केसों में ही होगा। बता दें कि इस वैक्सीन को एस्ट्रा एस्ट्राजेनेका कंपनी और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने मिलकर बनाया था और इसी के फॉर्मूले से सीरम इंस्टीट्यूट ने कोविशील्ड नाम से वैक्सीन बनाई है, जिसके भारत में सबसे ज्यादा करीब 175 करोड़ डोज लगे हैं। ब्रिटिश मीडिया टेलीग्राफ ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि एस्ट्राजेनेका का पर आरोप है कि उनके वैक्सीन से कई लोगों ने जान गंवाई, वहीं कईयों को गंभीर बीमारियों का सामना करना पड़ा। इसी के चलते कंपनी पर कोर्ट में करीब इक्यावन मामले चल रहे हैं। पीड़ितों ने वैक्सीन निर्माता कंपनी एस्ट्राजेनेका से एक हजार करोड़ रुपए के हर्जाने की मांग की है। रिपोर्ट के अनुसार कोर्ट में जमा किए अपने दस्तावेजों में उनके वैक्सीन से कुछ केसों में थ्रोम्बोसिस थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम यानी टीटीएस हो सकता है। इस बीमारी में शरीर में खून के थक्के जम जाते हैं और प्लेटलेट्स की संख्या भी कम हो जाती है। बता दें कि सबसे पहले साल 2021 में जेमी स्कॉट नाम के व्यक्ति ने ये वैक्सीन लगवाई थी। इसके बाद उनकी हेल्थ खराब होने लगी। खून के थक्के बनने से उनके दिमाग पर इसका असर पड़ा। इसके अलावा उनके ब्रेन में इंटरनल ब्लीडिंग भी हुई। इसके बाद साल 2023 में जेमी ने दावा निर्माता कंपनी के खिलाफ केस किया। जेमी के आरोपों के जवाब में कंपनी ने दावा करते हुए कहा कि उसकी वैक्सीन से टीटीएस नहीं हो सकता। हालांकि अब कोर्ट में जमा किए अपने दस्तावेजों में वह अपने उस दावे से पलट गई। गौर करने वाली बात यह है कि जब से इस वैक्सीन के साइड इफेक्ट से जुड़े मामले सामने आए हैं, तब से ही इसका इस्तेमाल यूके में नहीं किया जाता है। लेकिन इस वैक्सीन का बड़े पैमाने पर भारत में इस्तेमाल किया गया। अब देखना ये दिलचस्प होगा कि सरकार इस मामले को किस तरह से निपटाती है।